Very good evening everyone, और सभी बड़ों को मेरा बहुत बहुत प्रणाम। मैं आशा करता हूं कि आप सबके घर में सारे परिवार वाले और जो भी आस पड़ोस में सब स्वस्थ होंगे। आज हम लोग बात करने वाले हैं जो अभी कोविड का जो टाइम चल रहा है, जो कोरोना का टाइम चल रहा है, इसको चलते हुए करीब करीब 4 से 5 महीने हो चुके हैं और हमारे पूरे देशवासियों को, बिजनेसमैन को, लेबर क्लास को और छोटे बड़े सारे तबके के लोगों को बहुत ही ज़्यादा इससे फ़र्क पड़ा है। तो इसके बारे में आज जो हम बात करने वाले हैं, अभी स्टार्टिंग के अंदर अगर आपने देखा होगा तो पिछले 2-4 महीनों के अंदर बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस थी। स्ट्रिक्टनेस तो आज भी है, पुलिसिंग एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से आज भी स्ट्रिक्टनेस है, लेकिन हम लोग भी बहुत ज़्यादा जो है डरे हुए थे या सहमे हुए थे। मैं नहीं कहता कि हमें डरे सहमे रहना चाहिए, पर एक जो सेफ्टी मेजर्स हैं, जो प्रिकॉशनरी चीज़ें हैं, उन्हें हमें लेके रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मतलब ऐसा नहीं है कि हम भूल जाए कि कोरोना चला गया है, उसके ऊपर मेन हम लोग बात करने वाले हैं। आज आप लोग देखेंगे तो कहीं भी आप चलते हुए देखेंगे तो बच्चे हैं छोटे छोटे जो हैं। अभी मैंने रिसेंटली कहीं जो है फ़्लाइट से ट्रैवल किया था। अभी मैं जो है उदयपुर आया हुआ हूँ फ़िलहाल, तो मुझे यहाँ पे किसी ज़रूरी काम से आना था, तो इस वजह से मैं आया, वरना मैं बिल्कुल भी ट्रैवल नहीं करता। मैंने रास्ते के अंदर देखा कि प्लेन के अंदर जो है माँ बाप वगैरह सब सैनिटाइज्ड हैं, एयरपोर्ट्स वगैरह सबसे बेस्टली सैनिटाइज्ड प्लेसेस हैं, क्योंकि वहाँ पे सैनिटाइजेशन प्रॉपरली बार बार चलता रहता है। गवर्नमेंट का स्पेशल वहाँ पे फोकस है कि एयरपोर्ट्स वगैरह के ऊपर और ट्रेन्स वगैरह पे स्पेशली सैनिटाइजेशन बार बार होती रहे, बार बार क्लीनलीनेस का ध्यान दिया जाए, हाइजीन का ध्यान दिया जाए। तो कुछ पेरेंट्स मेरे राइट हैंड साइड पे बैठे हुए थे फ्लाइट के अंदर, तो मैंने ऑब्जर्व किया कि उनकी जो बच्ची थी छोटी सी, वो बार बार प्लेन के सीट कवर को मुंह में ले रही है और बार बार चीज़ें इधर उधर हाथ लगा रही है, और माँ बाप उसको बस प्यार से है ना, मतलब पुचकार रहे हैं, उनको क्यूट लग रहा है, उनको प्यारा लग रहा है, उसको बार बार बस हटा रहे हैं। ऐसा नहीं कि उसको समझा रहे हैं या फिर उसको अगली बार करने से रोक रहे हैं। बहुत छोटी सी बच्ची थी, अब छोटे बच्चे ना समझ होते हैं, उन्हें क्या पता, लेकिन क्या छोटे बच्चों को इन्फेक्शन नहीं आ सकता है? ठीक है, हम मानते हैं कि फ़्लाइट्स वगैरह सारी अफेक्टेड हैं, वो हम लोग क्यों नहीं ध्यान देते हैं इन चीज़ों के ऊपर? ये छोटी बड़ी जो चीज़ें हैं हम क्यों ध्यान नहीं देते? हमने पूरी फेस शील्ड लगा रखी है सभी है, वो बच्चों के लिए फेस शील्ड नहीं है, ठीक है, वो नहीं लगा पाएंगे, लेकिन हम क्यों नहीं ध्यान देते हैं इस चीज़ों का कि हाँ बच्चे कोई भी चीज़ मुँह में ले रहे हैं, ये वो चीज़ें जो भी हैं छोटी बड़ी कुछ भी, क्यों खिलौने मुँह में ले रहे हैं इस वक्त? क्यों खिलौनों में बैक्टीरिया नहीं होते? वैसे तो आप लोग बार बार हाथ धो रहे हैं, आप हाथ मिलाने से पहले सोच रहे हैं, आप ऑफिस के अंदर लोगों से दूर रह रहे हैं, आप दोस्तों के, अपने रिश्तेदारों के, इवन पड़ोसियों के घर पे पानी पीने से पहले भी सोच रहे हैं। हर चीज़ के अंदर जो है हम इतना ज़्यादा दूर हो गए, कट चुके हैं। ठीक है, सेफ्टी के लिए बहुत ज़रूरी है, लेकिन फिर हम यहाँ पे नहीं सोच रहे। मैं देखता हूँ कुछ कुछ बच्चे साइकिल के ऊपर ट्रैवल कर रहे हैं, साइकिल चला रहे हैं बच्चे छोटे बड़े जो भी हैं, आगे पीछे भाई बहन बैठे हुए हैं या दो बहनें बैठी हुई हैं, दो भाई बैठे हुए हैं, और वो लोग जो है उन्होंने मास्क नहीं पहन रखे हैं, वो ट्रैफिक में से निकल रहे हैं, वो इधर उधर से निकल रहे हैं। क्यों? उनके आसपास से कोई छींकता हुआ नहीं निकल सकता? क्यों? तब आपके सारे डर मर जाते हैं, तब सब कुछ खत्म हो जाता है। क्यों बच्चों को आप स्ट्रिक्टली नहीं थोड़ा सा समझा सकते? और ठीक है, बच्चे तो ना समझ होते हैं, उनको आप समझाओ, उनको आप डराओ, कैसे भी समझाओ उन्हें।
कि बेटा नहीं ऐसे नहीं ऐसे होगा, आप ऐसे हो जाओगे तो फिर आपके है ना इतना ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। आपको समझना चाहिए, आपको अपने बच्चों से प्यार नहीं है क्या? आप लोगों को, बहुत सारे लोगों को लगेगा कि नहीं मैं बहुत ज़्यादा खड़ा बोल रहा हूँ, बहुत ज़्यादा कड़वी लैंग्वेज बोल रहा हूँ। मैं नहीं कहता कि आपको बच्चों से प्यार नहीं है, बट बात ये उनको जैसी प्रॉब्लम होगी तब आपकी जान जो है गले में आ जाएगी। मैं ये नहीं चाहता हूँ। मैं अपने भाई को बार बार टोकता हूँ, मैं अपनी बहनों को बार बार टोकता हूँ कि नहीं यार आप नीचे भी जा रहे हो, आप कहीं पार्किंग में जा रहे हो, आप कुछ भी कर रहे हो, आप उस टाइम पे जो है मास्क लगा के रखो या फिर रुमाल बांध के रखो यार। क्यों? क्योंकि आपको पता नहीं होता आप कब है ना कहीं भी हाथ लगाते हो और आंखों पे लगा लेते हो, मुंह पे लगा लेते हो यार। आप लोगों को ये चीज़ समझनी चाहिए। जैसे जैसे टाइम जो है बढ़ता जा रहा है, ठीक है, हम लोगों की जो है सारी ट्रैफिक वगैरह काफ़ी बढ़ गया है, हम लोग काम काज पे जाने लग गए हैं, सब कुछ हो गया है, लेकिन सेफ्टी मेजर्स कैसे भूल रहे हैं हम? सभी को पता है अच्छे से कि वैक्सीन अभी तक कहीं भी आई नहीं है, अभी तक कोई भी है ना इतना ज़्यादा कुछ भी ऐसा आया नहीं है कि जिससे कि हम इससे बच जाएं। अभी तक भी बीमारी ख़त्म नहीं हुई है और इसका ख़त्म होने का कोई टाइम किसी को नहीं पता, किसी को भी नहीं पता कि कब तक ये लंबी चलने वाली है। तो कृपया करके प्लीज़ ध्यान ही रख लीजिए अपना, इतना तो कर लीजिए, क्योंकि आप ध्यान नहीं रखेंगे आपको लगेगा, आपसे किसी और को लगेगा। आप सभी मेरे अपने हैं और आप सबका मैं हूँ। प्लीज़ मेरे सारे भारतवासियों से, मेरे सारे देशवासियों से प्लीज़ मेरा अनुरोध है, बच्चों का और इन चीज़ों का, ये जो छोटी मोटी जो गलतियाँ हो रही हैं ना, ये गलतियाँ ना करें। छोटा सा एक किस्सा मेरे को अभी सुनने में आया था कि किसी सरदार जी की शादी होने वाली थी, उनकी जो वाइफ है वो कई 50-60 किलोमीटर उनको ट्रैवल करना था, पर्सनल कार के अंदर अपनी फैमिली के साथ गई थी। रास्ते में रुक करके उन्होंने फास्ट फूड एक रेस्टोरेंट पे, ढाबे पे कुछ खा लिया। उनको पता नहीं था कि वहाँ जो लोग बैठे हुए थे वो कोरोना पॉजिटिव थे, उनसे उनको कोरोना हो गया, कोविड हो गया और फिर उनकी डेथ हो गई। कितना बुरा लगता है सुन करके। क्या 50-60 किलोमीटर छोड़िए, 1 घंटे का रास्ता होता है, क्या 2 घंटे, 3 घंटे, 5 घंटे के रास्ते में भी आप क्या कुछ खा के अच्छे से जा नहीं सकते? और अगर आपको भूख लगती है तो रास्ते में आप कैरी नहीं कर सकते? आप कर सकते हैं यार, बट ये छोटी मोटी लापरवाही जान ले जाती है यार। बहुत बुरा लगता है और आपको पता है जान एक जाती है और फ़र्क बहुतों को पड़ता है। प्लीज़ अपना ध्यान रखिए, प्लीज़। धन्यवाद।